सेंध्वा शहर पुलिस द्वाला डी ओसी में मिलावट का बड़ा मामला पक्ड़ा गया प्राप्त जानकारी के नुसारी हमाल नंदुर बार महाराष्ट भी जाना था परंतु ट्रक को सेंध्वा में रोक कर मिलावट की चाना पाया गया ट्रक में करेब 400 से 425 बोरी डी ओसी भरा था जिसे पुलिस द्वारा माल को जब्द कर थाने लाया गया एवं गोदाम को सेल कर दिया गया है और पुलिस द्वारा आरूपियों पर मामला दर्स किया गया है झाल झाल जो है छे तारिक की रात में इंदोर से इंदोर के पितंपुर फैक्ट्री से निकल कर जो डियो सी आया था सुचना मिली थी कि यह जो है गोई में गोडाउन है गोलुराठोड का उसमें खड़ा किया हुआ है और उस ओरिजिनल माल को उतार कर नकली माल मिला रहा है उस पे से उसी नाइट में आधा माल जो है गोडाउन में उतार रखा था और आधा माल ट्रक में था हम लोग मोके पर पहुँचकर हमारी पुलिस मोके पर पहुँचकर गोडाउन को सील किया और ट्रक को थाने पर खड़ा करवाया फिर इस संबन्द में जाज की गई कि कहां से माल आया कितना माल आया और कहां जाना था तो यह इस माल को जाना था सालवी पॉल्ट्री फार्म नवापुरा नंदुरबार वहां जाना था और यहां पर अनावशक रूप से जो है दो नंबर का काम करने के लिए रूपा गया और उसमें माल की मिलावट की जा रही थी तो जाज पर यह मिलावट करना पाया गया इसलिए जो है पर्थम द्रिष्टिया अपरा धारा 420 और 407 का प्रकरन पाया गया जो पंजिबत कर वेचना मिले गया है और जिसमें आरूपी गोडावन मालिक गोलू राठोड है और ड्राइवर है कनहिया लाल अब है मिला रहा है थे दो तिन बोरी मिलाए है बाकी तो फ्रेसी था लेकर चल रहा था प्रपकरिया चल रही थी मिलावट करने की कटे 400-400 के लग पके है वाइज आफ राइट्स के लिए सेंद्वा से महसेन मंसूरी की रिपोर्ट